अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे welcome कहती हूँ। हम जो नोवेल कवर करने जा रहे हैं आज के लेक्चर के अंदर वो है Home Fire, जिसको लिखने वाले हैं Kamila Shamsie। Kamila Shamsie का एक और इम्पॉर्टेंट वर्क। इन्होंने ये वर्क 2014 से 17 के ड्यूरेशन में लिखा था लंदन में, और इस वर्क की पब्लिकेशन होती है 2017 15 अगस्त को। ठीक है, तो ये पब्लिश कब हुआ? 15 अगस्त 2017। और इसका लिटरेरी पीरियड है कंटेम्प्रेरी। इसके जेनरा की बात की जाए तो ये पॉलिटिकल फिक्शन है, डोमेस्टिक फिक्शन है और रोमांटिक फिक्शन है, और फर्दर मोर एक नॉवल। सेटिंग की बात की जाए तो सेटिंग इसमें हम लंदन भी देखेंगे, एमहर्स्ट भी देखेंगे, इस्तांबुल भी देखेंगे, रक्का भी देखेंगे, कराची भी देखेंगे, मतलब इंग्लैंड हो गया, मैसाचुसेट्स हो गया, तुर्की, सीरिया और पाकिस्तान, मल्टीपल कंट्रीज़ को देखने वाले हैं हम लोग इस नॉवल के अंदर। जो इम्पोर्टेंट थीम होने जा रहे हैं इसके अंदर, मोस्ट इम्पोर्टेंट थीम वो है जीनोफोबिया और रेसिज्म। जीनोफोबिया क्या है या जेनोफोबिया, ये दोनों प्रोनाउंसिएशन है इसकी। जेनोफोबिया क्या होता है बेसिकली कि जब भी दूसरी कंट्री के जो लोग होते हैं उनके अगेंस्ट आपका डिसलाइक या फिर फेयर ऑफ फॉरेन्स, ठीक है, तो जो फॉरेनर्स होते हैं उनके अगेंस्ट आपका खौफ, आपका डिसलाइक, आपका प्रेजुडाइज, ये सब कहलाता है जेनोफोबिया। फॉर एग्जांपल, आप एक पाकिस्तानी हो, आप लंदन में जाके रह रहे हो, तो लंदन के लोगों का, उनकी जो पॉलिटिक्स है उनका आपके अगेंस्ट जो है वो क्या एटीट्यूड है, आपके टूवर्ड्स क्या एटीट्यूड है, वो आपसे डर रहे हैं, वो आपको डिसलाइक कर रहे हैं और आपके against different kind of prejudice है उनके, ठीक है, तो ये जेनोफोबिया होता है। और सेम रेसिज्म जो है वो भी लिंक्ड है जेनोफोबिया से ही। तो ये दो मेजर थीम है इस नॉवल के अंदर। फर्दर फेमिनिज्म भी इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट थीम है, पॉलिटिक्स इंपॉर्टेंट थीम है, टेररिज्म, फंडामेंटलिज्म, और मोस्ट इंपॉर्टेंट थीम की बात की जाए तो वो है एक लव स्टोरी। ये बेसिकली एक लव स्टोरी भी है। और फर्दर हम नोवेल के अंदर एक टर्म देखेंगे which is googling while Muslim, कि एक मुस्लिम होते हुए गूगल को यूज़ करना और सर्च क्या करना है, I S I S, ठीक है, इस पार्टी के बारे में सर्च करना है। तो it means अगर I S I S को सर्च करती है तो जो गवर्नमेंट थी वो शमसी के बारे में भी और इसमें अनीका नाम की करेक्टर होगी उसके बारे में भी सस्पिशियस फील करेगी कि कहीं इसका I S I S के साथ लिंक तो नहीं है। I S I S क्या है? ये एक जिहादी ग्रुप है जिनको नेगेटिव वे में पोर्ट्रे किया गया है और बताया गया है नॉवल के अंदर कि जो अनीका और इस्मा दो बहनें हैं, इनका भाई परवेज़, उसने आईएसआईएस को ज्वाइन कर लिया है और उसके बाद इनकी फैमिली को क्या-क्या क्राइसिस फेस करना पड़े। फर्दरमोर जो इनके फादर थे आदिल, ठीक है, आदिल पाशा, उन्होंने भी आईएसआईएस को ज्वाइन किया हुआ था और वो एक जिहादी थे। एंड फर्दर इनकी फैमिली को क्या-क्या क्राइसिस फेस करना पड़े, इस बेस पे ये सारा का सारा नॉवल डिस्कस किया गया है। तो anyhow without wasting any single minute जो हमारी नॉवल की स्टोरी है वो शुरू करते हैं पाशा फैमिली से। पाशा फैमिली की एक लड़की है इस्मा, इस्मा पाशा, यंगेस्ट नहीं बल्कि एल्डर डॉटर, बड़ी बेटी। इस्मा पाशा जो है वो नॉवल की ओपनिंग में 28 इयर्स ओल्ड की हैं, 28 साल की लड़की है जो कि ओल्ड ब्रिटिश मुस्लिम है और इसकी फ़्लाइट है लंदन से बोस्टन की तरफ, ठीक है, ये लंदन से बोस्टन की तरफ जा जाना चाहती हैं और जिस एयरपोर्ट के थ्रू ये जा रही थी वहाँ पे हैथ्रू एयरपोर्ट का नाम है, हीथ्रो एयरपोर्ट पे इनको रोका गया है। इन्होंने हिजाब पहना हुआ था और इनको रोका क्यों गया? नंबर वन, हिजाब पहनने की बेस पे, नंबर टू, इनके मुस्लिम बैकग्राउंड की बेस पे। इवन के she is a British citizen, वो ब्रिटिश सिटीज़न भी है। अब आपने मेरी बात सारी गौर से सुननी है, मैंने अभी आपको क्या बताया मैं उसको थोड़ा सा रिपीट करके आगे अपनी समरी को कंटिन्यू करने वाली हूँ। इस्मा पाशा एक करेक्टर है जो कि 28 इयर्स ओल्ड हैं, ये मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करती है और इसके अलावा ये old Muslim British old British Muslim भी हैं, इनके पास ब्रिटिश ब्रिटिश सॉरी ब्रिटिश सिटीजनशिप भी है। अब होता क्या है, जिस टाइम पे ये हीथ्रो एयरपोर्ट से बोस्टन जा रही थी लंदन से, तो उस टाइम पे वहाँ पे जो सिक्योरिटी थी उन्होंने इनको रोक लिया और रोक के इनसे इंटरोगेशन शुरू कर दी। वो सवाल जवाब दो घंटे तक चलते रहे थे। अब जब वो सवाल जवाब पूछते हैं तो वहाँ पे वेर्ड किस्म के क्वेश्चनिंग करते हैं इनसे, अजीब गरीब किस्म के सवाल पूछते हैं। तो उस जगह पे हमें इनके फैमिली बैकग्राउंड का पता लगता है कि बेसिकली जो इस्मा की मदर थी, जब इस्मा 19 ईयर्स की थी तब उनकी डेथ हो गई थी। इस्मा के ट्विन सिबलिंग्स भी हैं, एक का नाम अनीका और दूसरा का नाम परवेज़ है। अनीका इसकी बहन है छोटी और परवेज़ जो है इसके भाई का नाम है। अनीका अनीका के फादर जो थे वो एक जिहादी थे जिनका नाम आदिल पाशा था। आदिल पाशा ने बहुत से कन्फ्लिक्ट्स के अंदर फाइट की और हुआ क्या, आदिल पाशा जब फाइट कर रहे थे तो बगराम नाम की प्लेस थी, वहाँ से इनको पकड़ लिया गया था और इनको बगराम से लेकर ग्वांतानामो बे, ये बहुत ही मशहूर प्रिजनर प्रिजन है, इसके बारे में आप सर्च भी लाजमी करिएगा। एनी how Guantanamo बे में लेके जाया जा रहा था तो इनकी उस ड्यूरेशन में डेथ हो जाती है। और फर्दर मोर पता लगता है कि इसके जो है वो ट्विन सिबलिंग्स हैं, एक अनीका, दूसरा परवेज़। अनीका जो है वो एक लॉ स्टूडेंट है और वो जानती है क्या उसके लिए सही है, क्या उसके लिए गलत है, ये बुक में कहा गया है। On the other hand Parvez जो है वो क्या, वो रक्का चला गया है सीरिया में I S I S को ज्वाइन करने के लिए। अब क्योंकि इसका भाई I S I S को ज्वाइन करने के लिए गया है, एक जिहादी हुआ और जो फादर है वो भी एक जिहादी था। तो अब फादर एंड ब्रदर ये दो मेन कॉजेज थे जिसकी बेस पे इस्मा पाशा को रोका गया एयरपोर्ट पे। ठीक है, रीज़न क्लियर हो गया, यानी कि इसका मुस्लिम बैकग्राउंड जो कि मैंने अभी आपको क्लियर किया और इसका हिजाब। और मुस्लिम बैकग्राउंड में क्या आ रहा है, मेन ब्रदर और फादर, इन दोनों की बेस पे इसको रोका गया है एयरपोर्ट पे। इससे सवाल जवाब किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं और वेर्ड काइंड ऑफ क्वेश्चंस भी कर रहे हैं इससे, लेकिन ये उनका पोलाइटली और हम्बली आंसर दे रही है। और ये पोलाइटली आंसर क्यों दे रही है, क्योंकि मैंने बताया इसकी बहन थी अनीका। अनीका जो थी वो एक लॉ स्टूडेंट थी और ये अनीका के साथ मिलके इस किस्म के क्वेश्चंस के आंसर्स की प्रैक्टिस करती रहती थी, क्योंकि ये जानते थे कि there is xenophobia, कि एक जो स्ट्रेंजर है, एक फॉरेनर है, उसके टुवर्ड्स हेट और उससे फियर, खौफ, और specially there is a greatest prejudice against Muslim, Muslim के अगेंस्ट काफ़ी ज़्यादा प्रेजुडाइज फैला हुआ है। अब एनी how इस डिटेंशन की बेस पे, यानी कि दो घंटे इन्वेस्टिगेशन की बेस पे क्या हुआ, ये अपनी फ़्लाइट मिस कर बैठती है और काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चनिंग के बाद इसका जो वीज़ा है वो वेरीफाई होता है और वीज़ा वेरीफाई होने के बाद ये जो नेक्स्ट प्लेन है उसके थ्रू जाती है बूस्टन। अब ये बूस्टन क्यों जा रही है? वहाँ पे बेसिकली ये अपनी सोशोलॉजी की जो डिग्री है उसके अंदर पीएचडी करना चाहती है और अपनी सोशोलॉजी की डिग्री के अंदर पीएचडी करने के लिए वहाँ पे जा रही है और वहाँ पे इसको इनवाइट किया हीरा शाह ने, जो कि इसकी एक एडवाइज़र भी थी, उसकी प्रोफेसर भी रह चुकी हुई थी। तो एनी how अब जो इस्मा पाशा है वो बूस्टन पहुँच गई नेक्स्ट प्लेन के थ्रू। वहाँ पे ये न्यू ईयर डे में पहुँचती हैं, जो कि 2015 का डे होता है, ठीक है, 2015 का न्यू ईयर डे होता है। वहाँ ये पहुँचती हैं और उधर इनको doctor Shah means doctor Hina Shah वहाँ पे इनको रिसीव करती हैं, बड़ी वार्मली उनका welcome करती हैं। और कुछ दिन गुजरने के बाद इनको वहाँ पे एक स्टूडियो अपार्टमेंट मिल जाता है, किनको, इस्मा शाह को।
जब उनको स्टूडियो अपार्टमेंट मिलता है वहाँ पर, तो ये वहाँ पर रहना शुरू कर देती हैं और एक कॉफ़ी शॉप के अंदर ये काम करना शुरू कर देती हैं और अपनी रीडिंग वगैरह शुरू कर देती हैं। और उस कैफ़े के अंदर रहते हुए, मतलब उस कॉफ़ी शॉप पे काम करते हुए, रीडिंग करते हुए, ये अपनी सिस्टर अनीका के साथ कांटेक्ट में रहती हैं। किसके थ्रू? बेसिकली टेक्सटिंग या फिर स्काइप के थ्रू। अब जब ये कॉफ़ी शॉप के अंदर काम कर रही होती हैं, रीडिंग वगैरह कंटिन्यू रखती है, तो वहाँ पे इनकी एक दिन मुलाकात होती है एमन लॉन से, जो कि बेटा है करामत लोन का। करामत लोन कौन है, इसकी डिटेल हम आगे पढ़ेंगे। सिंपली मैं अभी बता दूं कि ये ब्रिटिश होम सेक्रेटरी है यूके का, ठीक है। एमन लोन बहुत ही एफ्लुएंट और अट्रैक्टिव काइंड ऑफ पर्सन होता है और ये टिपिकल रिप्रेजेंटेटिव है ब्रिटिश ब्रिटिश एलीट का। ये भी एक मुस्लिम है लाइक इस्मा पाशा, और एक पाकिस्तानी बैकग्राउंड से बिलोंग करता है। मीन्स इसका बैकग्राउंड बात की जाए, फैमिली की बात की जाए, तो वो बेसिकली पाकिस्तानी थी, क्योंकि जो इनके फादर थे करामत लोन, वो भी बेसिकली पाकिस्तान से बिलोंग करते थे, लेकिन वो एक ब्रिटिश पॉलिटिशियन थे क्योंकि वो काफ़ी टाइम से ब्रिटिश में रह रहे थे। एनी how जो इस्मा होती है और एमन होते हैं, एमन, ये दोनों लड़का लड़की, इन दोनों की दोस्ती हो जाती है। लेकिन एक टाइम ऐसा होता है इन दोनों की बहस होती है, किसके ऊपर? On the matter of father, क्योंकि इस्मा जो है वो करामत को बुरा भला बोलती है जब, तो एमन को अच्छा नहीं लगता, उसको लगता है कि ये भी बाकी सो कॉल्ड अजीब व गरीब लोगों की तरह रिएक्ट कर रही है मेरे फादर के अबाउट, जबकि मेरे फादर जो हैं वो बुरे नहीं हैं, वो अच्छे हैं। तो एनी how एक तरफ इनका आर्ग्यू हो रहा होता है, तो दूसरी तरफ क्या होता है, अनीका को आंटी नसीम, इनकी नेबर में एक रहने वाली लड़की हैं, औरत है, आंटी नसीम बताती हैं कि अनीका ने बेसिकली परवेज़ के अगेंस्ट रिपोर्ट किया है कि परवेज़ ने I S I S join करने का डिसीजन लिया है। जब अनीका को पता लगता है कि उसकी बहन इस्मा ने परवेज़ के अगेंस्ट रिपोर्ट लिखवा दी है कि इसने I S S I S join करने का डिसीजन लिया है, तो अनीका को बड़ा गुस्सा आता है इस बात पर कि इसने अपने ही भाई को फंसवा दिया है। और अनीका गुस्से में कॉल करती है इस्मा को, ठीक है। जब इसने इस्मा को कॉल की तो उसको बुरा भला सुनना शुरू कर दिया, कहती तुम्हारी वजह से ऐसा हुआ कि जो परवेज़ है वो अनेबल हो गया, घर ना आ सके, कि unable to come home and she tells Isma not to contact her any more. कहती तुम मुझसे अब मजीद राब्ता ना करना। इस्मा उसे कहती कि तुम मेरी बात तो सुनो, मैंने क्यों परवेज़ को बंद करवाया है, मतलब परवेज़ के अगेंस्ट मैंने क्यों I S I S की रिपोर्ट जो है वो क्यों करवाई है, वो ये कि ताकि तुम प्रोटेक्ट रहो, तुम्हारी प्रोटेक्शन हो सके, तुम्हारे से ज़्यादा इंक्वायरी ना की जा, की जा सके, तुमसे ज़्यादा क्वेश्चनिंग ना की जा सके। जैसा कि प्रेजुडाइज इस्मा ने फेस किया वो प्रेजुडाइज अनीका ना फेस करे। कहती मैंने इसीलिए इसके अगेंस्ट रिपोर्ट करवाई है। लेकिन अनीका उसकी एक भी बात नहीं सुनती, कहती तुम जो हो, तुम एक गद्दार हो, तुमने हमें धोखा दिया, तुमने मेरे भाई के खिलाफ रिपोर्ट करवा के उसको बंद करवा दिया है।
सॉरी, भाई के खिलाफ रिपोर्ट करवा के तुमने उसके पीछे जो एजेंसीज हैं उनको लगवा दिया है। भाई बंद नहीं हुआ, भाई I S I S में है, उसने I S I S join कर लिया। अब दोनों बहनों की लड़ाई हो गई है। इसमा बहुत ही ज़्यादा जो है ना उदास उदास महसूस करती है। और ऑन द अदर हैंड जो डॉक्टर शाह होती हैं वो इस्मा को कन्विंस करती है कि तुम जो हो ना एमन को बता दो कि तुमने क्यों उसके फादर के अगेंस्ट हेटेड शो किया, कि तुम्हें क्यों उसका फादर पसंद नहीं है। और जब डॉक्टर शाह ये कन्विंस कर लेती हैं, इसके बाद अनीका उसको कॉल करके उससे लड़ाई कर लेती है। अनीस जो इसमा बड़ा ज़्यादा डिप्रेस्ड फील कर रही होती है। फिर इस्मा जो है वो बेसिकली एमन से कांटेक्ट करती है। अच्छा, ये जो नेम है ना इसकी प्रोनाउंसिएशन इमोन भी की जाती है और एमन भी की जाती है। तो मैं बेसिकली अगर एमन बोलूँ या इमोन बोलूँ तो समझ जाइएगा कि मैं इस पर्सन की बात की जा कर रही हूँ, क्योंकि इस्मा, अच्छा मैं बता रही थी, इस्मा कांटेक्ट करती है इमोन से। बेसिकली इससे पहले जो इस्मा है वो बहुत दफ़ा राब्ता करने की कोशिश करती है अनीका के साथ, लेकिन अनीका उसको रिस्पॉन्स नहीं करती। ठीक है, अब इस्मा ने यह किया जी, इस्मा ने कांटेक्ट किया इमोन से, इमोन आया इस्मा के पास, और जब इमोन इस्मा के पास आता है तो उस टाइम इस्मा फर्स्ट टाइम अपना हिजाब रिमूव करती है। एनी how इस्मा ने अपना हिजाब रिमूव किया उस टाइम पे, तो तब इस्मा इमोन को कहती है कि तुम जो आप मेरे एक भाई की तरह, क्योंकि तुमने मेरे बाल देख लिए हैं। और अब क्या होता है, जब इमोन आया इनके घर पे तो इस्मा के घर के अंदर इमोन एक पिक्चर देखता है, उस पिक्चर के अंदर अनीका की तस्वीर होती है। वो अनीका की तस्वीर देखता है और कहता है तुम्हारी फैमिली जो है बड़ी अट्रैक्टिव फैमिली है, वो तारीफ़ करता है। ये एक रिमार्केबल लाइन है कि कहता है एन अट्रैक्टिव फैमिली, किसको देख के कह रहा है, अनीका की पिक्चर देख के कह रहा है। तो बेसिकली जो अनीका और इमोन है ना, इन दोनों की लव स्टोरी शुरू होगी इस नॉवल के अंदर। अब जब इमोन आया है तो इस्मा इमोन को बताती है कि क्यों मैं तुम्हारे फादर को पसंद नहीं करती, मैंने क्यों तुम्हारे फादर को बुरा भला कहा। अब वो रीज़न बताती है। इस्मा कहती है जब मैं पैदा हुई थी ना तो उस टाइम पे जो इनके फादर थे वो इनको छोड़ के चले गए थे। उस टाइम पे इस्मा न्यू बॉर्न चाइल्ड थी। फिर कहती जब इस्मा आठ साल की हुई तो उनके फादर वापस आए और फिर फिर मेरी माँ को उन्होंने कुछ टाइम दिया एंड मेरी माँ अगेन से मदर बनने वाली थी और मेरी मदर को इम्प्रेग्नेंट करके वो वापस चले गए थे एक वॉर के लिए, बैटल के लिए, कुछ प्लानिंग्स थी उनकी, उन सब के लिए।
फिर बताती कि 2001 में 2001 में एम फिफ्टीन के कुछ पर्सनस आए, कुछ ऑफिसर्स आए हमारे घर में। उन्होंने आके हमारे से हमारे फादर के बारे में पूछा, लेकिन हमें कुछ नहीं पता था।
एंड then 2004 के अंदर हम लोग को एक न्यूज़ आती है और वो न्यूज़ क्या होती है कि इनके फादर जो थे आदिल, वो जून के मंथ के अंदर उनकी डेथ हो गई है। उनकी डेथ कैसे हुई? उनको ग्वांतानामो बे नामी जेल में लेके जाया जा रहा था और उस जेल में जब लेके जाया जा रहा था तो उस बार उस उस दौरान रास्ते में जाते हुए उनकी डेथ हो गई थी। अब जब ये न्यूज़ इनकी फैमिली को मिली तो जो इस्मा की ग्रैंड मदर थी वो करामत के पास गई थी। करामत कौन? करामत बेसिकली एमोन का बाप, ठीक है, एमोन का फादर। करामत लोन के पास गई और उसने जाके कहा कि आप इस मैटर के अंदर कुछ करें, हमारा साथ दें, जो ये मेरे लाइक जो मेरा बेटा है आदिल, उसकी डेथ हुई है, इस इशू के अंदर हमारा हमारी हेल्प करें। तो आगे से करामत ने रिस्पॉन्स किया था, they are better off without him, कि वो उनके बगैर ही बहुत अच्छे हैं, आपको चाहिए कि आप आदिल के बारे में ज़रा भी परवाह ना करें, आप उनके बगैर ही बहुत अच्छे हैं। तो आपके फादर ने मतलब करामत लोन ने इस मसले के अंदर हमारी हेल्प करने से हमें मना कर दिया था। दैट इज़ वाई जो है मुझे आपके फादर यानी कि करामत लोन पसंद नहीं है।
ये सारी बातें सुनने के बाद जो एमोन है वो अपने फादर को ही डिफेंड करता है, कहता है ज़रूर मेरे फादर ने अगर उस टाइम कोई ना कोई ऐसा एक्शन लिया है तो कुछ ना कुछ सोच के लिया होगा। एनी how बाद में कहता है मैं तुम्हारी मुलाकात जो है इस्मा को कहता है अपने फादर से करवा दूंगा, अभी तो फ़िलहाल मैं लंदन वापस जा रहा हूँ। इस्मा जो है वो एक गिफ्ट, एक पैकेज होता है एम एंड एम्स का, वो अपनी आंटी नसीम को भिजवाना चाहती थी। तो जब ये जा रहा है वापस लंदन यानी कि इमोन, तो इस्मा उसे कहती है कि तुम ये जो पैकेज जो है ना वो डिलीवर कर दोगे। आगे से इमोन, इमोन कहता है कि मैं पैकेज जो है वो डिलीवर करवा दूंगा तुम्हारी आंटी नसीम को। एनी how अब इमोन जो है वो लंदन में आ गया। जब इमोन लंदन में आता है तो वो जो आंटी नसीम का पैकेज होता है एम एंड एम्स का, वो किसी पोस्टमैन के थ्रू डिलीवर करवाने की बजाय वो खुद बाय हिमसेल्फ वो पैकेज लेके जाता है आंटी नसीम के पास। आंटी नसीम जो बड़ा वार्मली उनसे मिलती हैं और जब जिस दौरान आंटी नसीम उसे वार्मली मिल रही होती हैं, पकौड़े वगैरह समोसे वगैरह उसके लिए लेके आ रही होती हैं, उस ड्यूरेशन में अनीका भी वहाँ पे आती है। अब वहाँ पे जो इमोन है वो फर्स्ट टाइम अनीका को देखता है और अनीका को देख के पहचान लेता है ये तो वही लड़की है जो कि इस्मा के घर पिक्चर के अंदर जिसके मैंने जिसके अंदर सॉरी इस्मा के घर जिसके अंदर मैंने पिक्चर पिक्चर में देखा था। और इमोन को देख के जो अनीका बड़ा ही एग्रेसिव एटीट्यूड दिखाती है, क्यों? क्योंकि अपने फादर की बेस पे कि इमोन के जो फादर थे उन्होंने अच्छा ट्रीटमेंट नहीं किया था इनकी फैमिली के साथ, दैट इज़ वाई उसी बेस पे अनीका जो है इमोन की तरफ एग्रेसिव एटीट्यूड दिखाती है। लेकिन एनी how जब इमोन वहाँ से चला जाता है तो अनीका उसके पीछे जाती है। इमोन खुद भी हैरान हैरान होता है कि ये क्या हुआ है। एनी how अब अनीका जब इमोन के पीछे जाती है तो उसके बाद अनीका और इमोन ये दोनों इकट्ठे होते हैं, एक रूम में होते हैं, अलोन होते हैं। उस टाइम पे अनीका अपना हिजाब रिमूव करती है और वहाँ से इमोन और अनीका का एक रोमांटिक रिलेशनशिप स्टार्ट हो जाता है। इमोन अनीका को पसंद करने लग पड़ता है, वो चाहता है कि वो उसको प्रपोज करे, लेकिन अनीका कहती है कि जो हमारा रिलेशनशिप है तुम इसको सीक्रेट रखना। वो अनीका जो है इमोन को अपना सेल फोन नंबर भी नहीं देती।
और कोई भी ऐसा सोर्स प्रोवाइड नहीं करते जहाँ से ये एक दूसरे से कॉन्टैक्ट में रह सकें। एनी how ऐसे ही टाइम गुजरता गया, अनीका और इमोन का जो रिलेशनशिप था वो काफ़ी ज़्यादा डीपन होता जाता है, इन दोनों को काफ़ी ज़्यादा प्यार हो जाता है एक दूसरे के साथ। और उसके बाद अनिका को इमोन अपने अपार्टमेंट की कीज़ भी देता है कि तुम अपार्टमेंट में आ जाया करो कीज़ के थ्रू। अनिका जो है बहुत ही ज़्यादा रिलीजियस होती है, मतलब नमाजी परहेजी होती है। तो इमोन बड़ा हैरान होता है इस चीज़ को देख के कि अनिका जो है बड़ी डिवोटेड है अपने प्रेयर्स में, लेकिन अगर पैशंस के लिहाज से बात की जाए तो वहाँ पे भी इसको फ्रीडम है, मतलब वहाँ पे भी फ्रीडम रखती है। एनी how एक टाइम ऐसा आता है इमोन कहता है कि वो अनिका को प्रपोज करना चाहता है फर्दर, ठीक है, इस रिलेशन को आगे लेके जाना चाहता है, लेकिन तब वहाँ पे अनिका बताती है इसको अपने भाई के बारे में, इसका भाई परवेज़। वो बताती है इमोन को कि इसका एक ट्विन ब्रदर है जो कि परवेज़ है, वो इसको छोड़ के, इनको छोड़ के रक्का चला गया इस एरिया में। उसने वहाँ पे जाके I S I S media unit को ज्वाइन कर लिया हुआ है। अब इमोन को पता लगता है कि अच्छा जो अनिका थी उसने मेरे लिए, मेरे साथ रिलेशनशिप बेसिकली इसलिए कंटिन्यू किया था ताकि मैं जो परवेज़ है उसको वहाँ से आज़ाद करवा सकूँ, उसको वहाँ से वापस बुलवा सकूँ। ये सोचकर इमोन को बड़ा दुख होता है कि यहाँ पे लव नाम का वर्ड नहीं एग्जिस्ट करता था अनिका की डायरी के अंदर, बल्कि उसने मुझे धोखा दिया और मुझे धोखा देकर उसने बेसिकली अपने भाई को आज़ाद करवाना था तो मुझे यूज़ किया और मेरे थ्रू अपने भाई को आज़ाद करवाना चाहा। इमोन के थ्रू क्यों? क्योंकि बेसिकली इमोन एक पॉलिटिकल पर्सन का बेटा है जिसके पास पावर है, अथॉरिटी है। एनी how जब ये चीज़ इसको फील होती है और ये हर्ट फील करता है तो उस टाइम पर अनिका उसको कहती है कि नहीं, सिर्फ बात इतनी नहीं है, मैं वाकई तुम्हें पसंद भी करती हूँ, मुझे वाकई तुमसे मोहब्बत भी हो गई है, लेकिन मैटर ये है कि मैं इस टाइम पे सिर्फ अपने भाई को वापस लाना चाहती हूँ कि मेरा भाई वापस घर में आ जाए, इसके लिए मुझे तुम्हारा सपोर्ट चाहिए। तो अब जो है इमोन जानता है कि हाँ अनिका उसको पसंद भी करती है, ठीक है, और पर्पस क्या है दूसरा, मतलब दूसरा पॉइंट क्या है कि उसके भाई को वापस घर लेके आना है। इमोन जाता है अपने फादर को जाके बताता है अनिका के बारे में, बताता है परवेज़ के बारे में, और जब कमरात करामत सॉरी ये बात सुनता है तो उसको बड़ा गुस्सा आ जाता है और कहता है कि तुम्हें अनीता, अनिका ने अंधा करके रख दिया हुआ है। और करामत फर्दर ये कहता है कि तुम अब कभी भी अनिका को ना मिलो, तुमने कभी भी अब अनिका को नहीं देखना। अब इसके बाद जो स्टोरी का पर्सपेक्टिव है परवेज़ की तरफ शिफ्ट हो जाता है। बेसिकली जो स्टोरी हम लोगों को फाइव पर्सपेक्टिव में बताई गई हुई है, मतलब पांच लोग बता रहे हैं। पहले हमने देखा इस्मा ने स्टोरी बताई, फिर इमोन ने बताई।
तो एनी how हम देखते हैं कि परवेज़ जो है वो बता रहा है कि प्रीवियस फॉल में क्या हुआ कि उसको एक बंदा मिला फ़ारूक नाम का। फ़ारूक ने ना कहा मैं तुम्हारे फादर के हीरोइज़म के बारे में बड़ा जानता हूँ। परवेज़ बड़ा खुश हुआ कि किसी ने उसके फादर के बारे में बात की है।
तो परवेज़ जो है वो चाहता था कि कोई उसके फादर के हीरोइज़म के बारे में बात करे, उसके जिहादी होने के बारे में बात करे, ना कि उसको नेगेटिव वे में डिस्कस किया जाए। तो फ़ारूक कहते हैं मैं तुम्हारे फादर के बारे में जानता हूँ, तुम्हारा फादर एक बड़ा ही हीरोइस्टिक किस्म काइंड ऑफ पर्सन था जिसका नाम आदिल था। परवेज़ बड़ा खुश होता है, परवेज़ फ़ारूक की बातें बड़े ध्यान से सुनना शुरू कर देता है और परवेज़ परवेज़ जो है बिल्कुल अपने फादर की तरह का बनना चाहता था। अब एक दिन जो है फ़ारूक परवेज़ को अपने घर पे बुलाता है और उसे बताता है कि तुम जो हो ना अगर अपने फादर की तरह बनना चाहते हो और अपने फादर के बारे में मज़ीद जानना चाहते हो तो तुम्हें सीरिया जाना चाहिए, ठीक है। तुम मेरे साथ सीरिया आना, वहाँ पे और भी बहुत से लोग जो कि तुम्हारे फादर को जानते हैं। एनी how Parvez Syria जाने के लिए तैयार हो जाता है। जब वो सीरिया में पहुँचता है तो वहाँ से फ़ारूक जो होता है वो उसका पासपोर्ट उससे ले लेता है। जब फ़ारूक उससे उसका पासपोर्ट ले लेता है तो परवेज़ को रियलाइज़ होता है कि उसको कितनी ही थोड़ी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई थी, फ़ारूक ने उसको कितना थोड़ा थोड़ा बताया था, सारी रियलिटी नहीं बताई थी। एनी how उसके बाद परवेज़ जो है वो ट्रेनिंग के लिए जाता है, वो I S I S media unit को ज्वाइन कर लेता है। इसके बाद फ़ारूक को पता लगता है कि जो अनीका और इस्मा वो भी जानते हैं कि फ़ारूक वहाँ से जा चुका है और फ़ारूक जाकर सीरिया में आ चुका हुआ है। मतलब ये अपनी फैमिली को बता के नहीं आया हुआ था, लेकिन जब ये यहाँ पे आया आया तो उसे पता लगा कि जो अनीका और इस्मा उनको पता लग गया कि फ़ारूक जो है वो यहाँ पे आ गया है आ, सीरिया में और इसने I S I S जो मीडिया यूनिट है उसको ज्वाइन कर लिया है। और उसके बाद फ़ारूक को ये पता लगता है कि जो एम फिफ्टीन है वो अब इनको यानी कि इस्मा को और अनीका को मोनीटर कर रहे हैं। और यहाँ पे आके परवेज़ को रियलाइज़ होता है कि इसने एक अच्छा स्टेप नहीं लिया था और इसने फादर को किस तरह फॉलो किया, सिर्फ सिर्फ इसने अपने फादर को इस तरह से फॉलो किया कि इसने अपनी फैमिली को अबंडन कर दिया, अपनी फैमिली को छोड़ दिया और अपनी फैमिली को छोड़ के इस जगह पे ये आ गया। अब परवेज़ को फील्ड रिकॉर्डिंग के लिए लेके जा रहा जाया जा रहा होता है। इसके अलावा परवेज़ फर्दर देखता है कि एक औरत है जिसको एक दीवार के अंदर पिंड किया जा रहा है, ठीक है, वुमेन पिंड अंडरनीथ अ वॉल। क्यों? क्योंकि उसने हिजाब सॉरी फेस वेल जो है ना वो नहीं पहना हुआ था इसी बेस पे, और वहाँ पे अचानक उस वॉल पे बॉम्ब हो जाता है। जब सब कुछ देखता है ना वहाँ पे परवेज़ रियलाइज़ करता है कि उसने एक रॉन्ग स्टेप लिया था, उसने एक मिस्टेकन स्टेप लिया था, उसे गलती हो चुकी है I S I S को ज्वाइन करके। अब इसके बाद जो फ़ारूक है सॉरी परवेज़ है वो अनिका को कॉल करता है। अनिका जो है उसको कहती है कि तुम इस्तांबुल वाली साइड पे आ जाओ तुर्की में, ताकि तुम वहाँ से फर्दर जो है वो ब्रिटिश कॉन्सुलेट में जा सको। अब परवेज़ वापस अपने घर जाना चाहता है यहाँ आने के बाद। अब कुछ वीक्स गुजरते हैं, कुछ वीक्स के बाद परवेज़ और फ़ारूक दोनों इस्तांबुल में जाते हैं ताकि वहाँ से कुछ मज़ीद नए मीडिया इक्विपमेंट ले सकें। अब उस दौरान पे ये इलेक्ट्रॉनिक शॉप में होते हैं। जब इलेक्ट्रॉनिक शॉप में होते हैं तो वहाँ से फ़ारूक बेसिकली परवेज़ को थोड़ी देर के लिए अकेला छोड़ के जाता है। जब फ़ारूक परवेज़ को अकेला छोड़ के जाता है तो वहाँ से जो परवेज़ है वो भागने की कोशिश करता है। वो भाग के जाकर एक कैब लेता है और वो कैब लेके कहाँ जा रहा है ताकि वो ब्रिटिश कॉन्सुलेट में जा सके। वो अनिका को कॉल करता है। अनिका उसे कहती है कि वो तुर्की की तरफ आने वाली है, वहाँ पे जल्दी आ जाएगी और उसे कहती है उसका इंतज़ार करना। अब उसी दौरान में, जिस दौरान में ये बात करता है अनिका से, अनिका कहती है उसका इंतज़ार करना, ये फ़ारूक का भी टेक्स्ट रिसीव करता है। फ़ारूक उसको मैसेज भेजता है और कहता है कि he is coming after him, कि वो इसके पीछे पीछे आ रहा है। अब वहाँ पे जो परवेज़ है उसको रियलाइज़ होता है कि फ़ारूक उसको जाने नहीं देगा और जो अनिका है वो यहाँ पे आ नहीं पाएगी, तो ये अकेला ही ब्रिटिश कॉन्सुलेट जाने की कोशिश करता है क्योंकि जल्दी से अपने घर जाना चाहता है। एनी how जब ये ब्रिटिश कॉन्सुलेट पहुंचता है, अपना स्टेप रखने ही रखता है अंदर, तो वहाँ पे फ़ारूक जो है उसको शूट कर देता है, उसको शूट करके वहीं पे इसको मार देता है। अब क्या हुआ जी, परवेज़ की डेथ हो गई। कैसे हुई? फ़ारूक ने उसे शूट करके मारा था। अब अनिका को जब पता लगता है कि फ़ारूक की डेथ हो गई है, अनिका बहुत ज़्यादा ग्रीफ में, बहुत ज़्यादा दुख में आ जाती है और इवन के वो इस्मा के साथ टाइम स्पेंड करना भी पसंद नहीं करती। फिर वो कुछ स्टोरीज़ देखते हैं जो कि परवेज़ के बारे में चल रही होती है। कहा जाता है the latest name in the string of Muslims from Britain who have joined I S I S, कि ये मुस्लिम में से वो नाम था जिसने ब्रिटेन से जाकर I S I S को ज्वाइन कर लिया था। इस न्यूज़ के बाद एक और न्यूज़ चलती है, वो करामत के बारे में होती है। करामत कहता है कि जितने भी यहाँ पे ड्यूअल नेशनल सिटीजन्स थे और जितने भी यहाँ पर ड्यूअल नेशनल्स की सिटीजनशिप थी जो कि ब्रिटेन को छोड़ के जा चुके थे और हमारी एनिमीज़ को ज्वाइन किया था, ये उन सब की सिटीजनशिप को रिवोक्ट करता है, यानी कि इसे ख़त्म कर दिया है। और ये भी कहता है कि जो परवेज़ है उसकी ब्रिटिश ब्रिटिश सिटीजनशिप भी यहाँ पे इसने रिवोक्ट कर दी है और इसको यहाँ पे यानी कि ब्रिटेन में नहीं दफनाया जाएगा, इसको पाकिस्तान में दफनाया जाएगा। देन डिफरेंट पुलिसमैन आते हैं, आके इंक्वायरी शुरू कर देते हैं अनीका से कि इसका एमोन के साथ क्या रिलेशनशिप था, क्यों रिलेशनशिप था। वहाँ पे बताती है कि उसको लगा था कि एमोन उसकी हेल्प करेगा उसके भाई को वापस लेके आने के लिए, इसलिए उसके साथ रिलेशनशिप कंटिन्यू किया। जब इस्मा को पता लगता है कि ये रिलेशनशिप इसलिए था, इस्मा भी बड़ी खुश होती है इस चीज़ पे। एनी how इस्मा रिकनसाइल करने की कोशिश करती है अनीका के साथ, लेकिन अनीका जो है वो इस्मा को उसके साथ रहने नहीं देती है। कहती है कि वो खुद भी अनीका इस्मा के साथ नहीं रहेगी कि ना इस्मा उसके साथ रहे, क्योंकि कहती है हम दोनों मज़ीद सिस्टर्स नहीं हैं, क्योंकि परवेज़ के साथ आज जो कुछ भी हुआ है वो कहती है सिर्फ सिर्फ इस्मा की वजह से हुआ है। कहती है इस्मा मेन कॉज है परवेज़ की डेथ का, क्योंकि ड्यू टू इस्मा वो घर ना आ सका और अब वो उसकी डेथ हो चुकी हुई है। एनी how इसके बाद बहुत से आर्टिकल्स आते हैं कि जिसके बारे में एक जगह कहा गया कि इस्मा कहती है कि इस्मा और अनीका शॉक्ड थे, हॉरिफाइड थे ये जानने के बाद कि परवेज़ ने I S I S join कर लिया है। इसलिए इस्मा ने फ़ौरन फ़ौरन ही सी टी सी यानी कि काउंटर टेररिज्म कमांड को इन्फॉर्म किया था परवेज़ के बारे में। कहते फिर एक और आर्टिकल आया जिसमें बताया गया कि जो परवेज़ के फादर थे वो भी जिहादी थे, वो भी जिहादी ग्रुप्स के साथ थे। फिर एक और थर्ड आर्टिकल आया जिसमें बताया गया कि जो करामत था, करामत के जो ऑफिस थे उसने बात रिवील की कि अनीका और एमन का जो अफेयर था एक ट्रांसपेरेंसी के नेम पे था। मतलब डिफरेंट न्यूज़ डिफरेंट आर्टिकल्स आते गए, खबरें फैलती की अजीबो गरीब किस्म की। और एक खबर में तो ये भी है कि जो अनीका थी वो बेसिकली एक सोर्स थी परवेज़ का, जिसने बेसिकली डराया हुआ था एमन को कि एमन जाके अपने फादर करामत को कन्विंस करे कि वो उसके जो भाई है उसको वापस ब्रिटेन लेने में हेल्प आउट करे। तो ये डिफरेंट सोर्सेज और डिफरेंट न्यूज़ और डिफरेंट आर्टिकल्स आते गए इस ड्यूरेशन के अंदर। और जो बॉडी थी, डेड बॉडी परवेज़ की, उसको कराची में भेज दिया गया था। अब अनीका जो वो पाकिस्तानी पासपोर्ट के लिए अप्लाई करती है और कराची जाती है ताकि वो अपने परवेज़ जो उसका भाई था उसकी डेड बॉडी को रिट्राइव कर सके। अब इसके बाद जो स्टोरी की नरेशन है, जो पर्सपेक्टिव है, अगेन करामत की तरफ शिफ्ट होता है। यहाँ पे क्या दिखाया गया है कि जो करामत और एमोन है उनका रिलेशनशिप ख़राब हो गया है। अब जो डेड बॉडी थी बेसिकली परवेज़ की, वो कराची में पहुँच चुकी है एक पार्क के करीब, एक पार्क में near the British deputy high commission, ठीक है, उस पार्क में डिलीवर किया जा चुका है जहाँ पे अनीका भी पहुँची हुई है। अब जो करामत है वो टीवी ऑन करता है, जब वो टेलीविज़न ऑन करता है तो वहाँ पे वो न्यूज़ देख रहा होता है, पाकिस्तानी न्यूज़। उन न्यूज़ में दिखाया जाता है कि जो परवेज़ की डेड बॉडी है वो बेसिकली डिलीवर की जा चुकी है एक पार्क में, वो पार्क है करीब ब्रिटिश डिप्टी हाई कमीशन के। वहाँ पे अनीका है, वो he is holding, sorry, she is holding vigil. Anyhow इसके बाद क्या होता है, अनीका जो है वो बेसिकली जस्टिस की डिमांड कर रही होती है। कहती है करामत से और प्राइम मिनिस्टर से कि हमें जस्टिस चाहिए। वो प्राइम मिनिस्टर से और करामत से कहती है कि जो परवेज़ की डेड बॉडी है उसको वापस ब्रिटेन में आने दिया जाए, लेकिन प्राइम मिनिस्टर और करामत रिफ्यूज़ कर देते हैं to allow Parvez body to return. और ये ऐसा फैसला था जिसको पार्लियामेंट भी सपोर्ट कर रही होती है। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग क्या होता है, नेक्स्ट मॉर्निंग एमोन पाकिस्तान आ जाता है। एमोन पाकिस्तान आता है और आके वो भी एक वीडियो रिलीज करता है जिसमें वो करामत के फैसले को क्रिटिसाइज़ कर रहा होता है और अनीका के जो डिसीजन होता है उसको सपोर्ट कर रहा होता है। यहाँ से फादर एंड सन गैप मज़ीद बढ़ जाता है। वो कहता है अनीका जो है उसकी फ्योन्से है। वो कहता है करामत जो कुछ भी कर रहा है वो बेसिकली अपने फ़ायदे के लिए, अपने मुफाद के लिए कर रहा है।
अब जब ये वाली बात कहता है कहता है कि जो फादर इसका कर रहा है वो पर्सनल एनिमल्स के लिए कर रहा है, ये जो बात थी ये इसके फादर को हर्ट करती है। फिर अगेन मॉर्निंग पेपर्स में डिफरेंट आर्टिकल्स रिलीज़ होते हैं जिनमें कहा जाता है कि करामत जो है एक अजीब व गरीब किस्म इमिग्रेंट बेटे का बाप है जिसने शादी की हुई है वेल्थ के लिए, वेल्दी फैमिली में, ठीक है, करामत की बात कर रही हूँ मैं। कहते हैं, और करामत ने अपनी मुस्लिम आइडेंटिटी को एज अ टोकन यूज़ किया ताकि वो इलेक्शन जीत जाए, और बाद में जब वो इलेक्शन जीत गया तो उसने अपनी उस मुस्लिम मुस्लिम आइडेंटिटी को पीछे छोड़ दिया, ठीक है। ये सारी न्यूज़ आ रही है अब करामत की अगेंस्ट न्यूज़ न्यूज़पेपर के अंदर, मॉर्निंग पेपर्स के अंदर। अब इसके बाद क्या होता है, करामत इस न्यूज़ के बाद अपनी वाइफ के पास जाता है, इसकी वाइफ का नाम है टेरी, और अपनी बेटी के पास जाता है, इसकी बेटी का नाम है एमिली। और जब भी अपनी वाइफ और बेटी के पास आता है तब यहाँ के यहाँ पे सोचता है कि जो सिचुएशन चल रही है, सूरत हाल जैसी चल रही है, इस सूरत हाल को देखते हुए ये इस टाइम गलत कर रहा है, मतलब सिचुएशन क्या है, सारे के सारे एंटी करामत हुए हैं, मतलब सारे के सारे करामत के अगेंस्ट हुए हुए हैं। करामत सारे मामला को डिस्कस करता है अपनी वाइफ के साथ, और दोनों जब डिस्कशन करते हैं तो उस टाइम पे करामत सोचता है, उसको रियलाइज़ होता है कि उसको चाहिए कि अनीका को जो परवेज़ की बॉडी है उसको वापस ब्रिटेन ला ला के दफना देना चाहिए, अनीका को परमिशन दे देनी चाहिए। एनी हाँ, जब इसको रियलाइजेशन हो रही होती है कि हाँ इसको अनीका को परमिशन दे देनी चाहिए कि वो परवेज़ की डेड बॉडी ले आए यहाँ पे, तो उस ड्यूरेशन क्या होता है, सारी अवाम इसके ख़िलाफ़ हो चुकी हुई है पहले ही, और इनका सिक्योरिटी गार्ड इनके पास आता है और बताता है कि इनको थ्रेट है, करामत को थ्रेट है। और फिर करामत, टेरी और एमिली इन तीनों को एक सेफ रूम में लेके जाया जाता है घर के। लेकिन कुछ देर बाद जब इनको पता लगता है कि वो थ्रेट इनके लिए नहीं था, वो थ्रेट किसी और चीज़ के लिए और कहीं और है, तो इनको रिलीज़ किया जाता है, मतलब ये फ्री हो जाते हैं, अपने घर से बाहर आ जाते हैं, अपने रूम से बाहर आ जाते हैं। तो बेसिकली हुआ क्या है कि एक न्यूज़ आई है कि थ्रेट है। अब थ्रेट कहाँ पे है वो देखिएगा, वो थ्रेट पाकिस्तान में था, क्योंकि पाकिस्तान में कौन गया है, एमोन गया है। अब एमोन किसके पास गया है, अनीका के पास गया है। जब पाकिस्तान में अमोन जाता है अनीका के पास पार्क के अंदर, तो वहाँ पर डिफरेंट न्यूज़ चैनल्स वाले आ जाते हैं, ठीक है, डिफरेंट कैमरामैन आ जाते हैं जो कि इनको कैप्चर कर रहे होते हैं एमोन के अराइवल को। और जब वो अनीका के पास जा रहा होता है तो अचानक दो आदमी आ जाते हैं जो कि आके एमोन को पकड़ लेते हैं और एमोन के ऊपर एक बेल्ट बांध देते हैं उसकी वेस्ट पे। और वो बेल्ट कौन सी होती है, एक्सप्लोसिव बेल्ट, जिसके ऊपर बॉम्ब लगा होता है, फटने वाली बेल्ट, धमाका करने वाली बेल्ट। तो ये थ्रेट था बेसिकली, जो थ्रेट की बात की गई वो इस थ्रेट की बात की गई। अब एमोन पहले हाथों हाथ खोलते हुए अनीका की तरफ भाग रहा था, ठीक है, उसको गले लगाने के लिए। लेकिन जब एमोन के ऊपर वो बेल्ट बांध दी गई तो उस टाइम पे उसको रियलाइज होता है कि कुछ गलत होने वाला है। वो नाइफ मांगता था कि बेल्ट को काट सके, लेकिन वो बेल्ट को नहीं काट पाता। वो बेल्ट थी धमाके वाली, बॉम्ब ब्लास्टिंग वाली बेल्ट थी। लेकिन जब अनिका देखती है कि वहाँ पे इमोन आ रहा है तो अनिका उठ के भाग के इमोन की तरफ आती है। इमोन अपने हाथों को उठा के अनिका को रोक रहा होता है कि मत करीब आना, यहाँ पे कुछ डेंजर है, यहाँ पे खतरा है, ब्लास्ट हो जाएगा। लेकिन अनिका आती और आके उसको गले लगा लेती है। इमोन अनिका को रोकता है और कहता है दूर हो जाओ, run, he shouts get away from me, run. वो कहता है दूर भाग जाओ। लेकिन अनिका उसके कान में कुछ कहती है, दोनों खामोश हो जाते हैं, एक दूसरे का सर के साथ सर जोड़ के, चिक के साथ चिक जोड़ के। जैसे कि बुक पे कोटेशन है, she, she rest her cheek against his, he drops his head to kiss her shoulder. For a moment they are two lovers in a park under an ancient tree, sun dappled, beautiful and at peace. और दैट्स ऑल। यहाँ पे स्टोरी की एंडिंग हो जाती है। तो कमीला शमसी की राइटिंग की खास बात है कि वो एंडिंग हमेशा ना छोड़ देती रीडर को, रीडर सोचे कि एंड पे क्या हुआ होगा, कि ब्लास्ट हुआ, क्या हुआ, डोंट नो। और यहाँ पे जब ये दोनों लवर्स इकट्ठे थे तो इसी के साथ उन्होंने नॉवल की एंडिंग कर दी। एंडिंग इसके बाद क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ है वो रीडर ने खुद सोचना होता है। तो यहाँ पे स्टोरी ख़त्म हुई हमारी। आई होप ये स्टोरी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी, आपको सारे जो पॉइंट्स होंगे इसमें से क्लियर हो चुके होंगे। Thank you so much for watching this video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक दुआ में खास याद रखिएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक भी करिएगा, कमेंट में अपने, अपने व्यूज़ का इजहार भी करिएगा और हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।